मैं सर आपका विद्यभारती उच्छिक्षा संस्थान की और से बहुत स्वागत और अभिननन करता हूँ साथ ही साथ हमारे साथ जुड़े हैं संदीब गूशी जी जो राजस्थान से हैं और आप एक इनोवेटिव टीचर के रूप में आपकी एक पहचान बनी है आपके बहुत सारे कामों को आप राजस्थान सरकार और अन्य सरकारों ने भी अडॉप्ट किया है इस विशेक के लिए मैं विद्यभारती उच्छिक्षा संस्थान की और से आपका भी हार्दिक स्वागत और अभिननन करता हूँ बहुत-बहुत दन्ले वागत अभिशेक जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं अभिशेक जी का परिचर करके देता हूँ और उसके बाद आज के कारेकरन को विदिकत आप शुलू करेंगे इंट्रोडक्शन के साथ अभिशेक रचंध ऑषगा अभिशेक जी कोवेड़ी इछ ऐस स्वाइशलों आपका प्रश्धोरी जीन सबाद ». बिहार एन मत्यप्रदेश राइट नाओ अभिशेग जी इस अस्पिरेशनल दिस्क्रिक्ट प्रोग्राम और नीपि आयोगा। कारेक्रम को शुरू करने से पहले हम सरप्रथम मासरस्वती की वंदना करेंगे और उसके बाद अधिशेग जी इस कारेक्रम को विदिवत रूप से संचालित करेंगे। मैं सुधाकर जी से रिक्वेस्ट करूँगा कि मासरस्वती की वंदना को शुरू करेंगे। या कुंदेंदु तुशारहारधवना, या शुप्रवस्त्रापृता, या वीणावरदंडमंडितकरा, या श्वेत पर्मासना, या प्रम्हाचुत शंकरप्रभृति भी, देवैस्दावन्दिता, सामापातु सरस्वती भगवती, निश्येश जाड्यापाहा, शुक्लाम ब्रम्ह विचार सार परमाम, आध्याम जगत्व्यापिनिम्, वीणापुस्तकधारिणिम् अभयदा, जाड्यांधकारापहा, हस्ते स्थाटि कमालिकाउं विदधतिम्, पत्मासने संस्थिताम्, बंदेतां परमेश्वरिम् भगवतिम्, बुद्धि प्रदाउं शारदाम्, बहुत बहुत धन्यवाद सुधाकर जी, सुधाकर जी रिसर्च टीम के फेलो हैं, और हायर एजुकेशन की सारी विबिनेर्स को आपकी कॉडिनेट कर रहे हैं, और आगी की कारेकरम के लिए मैं विद्यभारतिकी ओर से आधने अभिशेक रंजन जी का बहुत-बहुत स्व आपने विशेस तोर से नमस्कार, आपने विस्ततम समय में, especially मंडे को सोमवार के दिन, आपने समय निकाला, इसके लिए आप सबका आभार, आज की चर्चा में हमारे साथ दो बेहत खास एक ऐसे विक्तितु के तौर पे मौजूद हैं, जो कही न कहीं इस सिक्षानिती को न लेकिन फिर भी दो विशेस परिशे जो है मैं देना चाहता हूँ, कि आपने उत्तर पुदेश के सिक्षा में खास करकी स्कूली सिक्षा में आप एक जाना माना नाम है जिन्होंने हर अस्तर पेचा है, सीमेट से लेकर रास्ती अस्तर पर नीपा तक में भी आपका काफी कं देशक आपकी कंट्यूशन को तो पुरा राज याद करता है, बाकी उस्तार से पर शे अन्नाग जिन्ह दिया है, संदीब जी हमारे साथ जुड़े हैं, संदीब जी एक ऐसे सिक्षक के तौर पे मैं उनको हमेशा याद करता हूँ, जो एक रोल मॉडल की तरह नकिवल अप पदील कर दिया है आपने, बलकि बताया है कि कैसे अगर करनी की कोशिश करे कोई सिक्षक तो चीजे बदल सकती है, और जालोर के विद्याले को एक तरह से मंदिर, आदर्श मंदिर में तबदील करने वाले संदीब जी, वर्तमान में रास्ति अध्यापक सिक्षा परिशत क सदस से भी है, और कितने गौरब की बात है कि एक सरकारी स्कूल के सिक्षक को इतने बड़े संस्था का सदस से नामित करके एक इंटेंशन भी बताता है सरकार का कि हम किस तरह के से बदलाव चाहते हैं, तो बहुत-बहुत आभार आप दोनों का, और मिजारब भून का ना बानते हुए, क्योंकि हम दोनों वगत्ताओं को सुनना चाहते हैं, मैं आज की बादचित की शुरुवात आदनिये कश्मोन तुमाडी सर से करना चाहूंगा, कि सर, यह जो आज का विशह है, स्कूल कॉम्पलेक्स, इस विशह पर एक ओपनिंग रिमार्ग के जरिए, हम आ सर आपकी माइक म्यूट है. यह जो विद्याल है, संकुल या स्कूल कॉम्पलेक्स की योजना, कुथारी कमीशन 1964-66 में रिकमेंडेशन के तौर पिटिया गया, और उस समय इसको लागु कर्टे में, मैं समझता हूं कि पूरी तरह से कुथारी बढ़ती गई है, और यह योजना लागु नहीं हो सकी, प्रवादी महीं हो सकी, एक गवर्नेंस मॉडल, हम बहुत सारे फोटे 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 स्कूल देखते हैं, हम देखते हैं कि विद्यालियों की बहुत ऐसे 28 प्रकिशाद के त्याले हैं प्राइमरी स्कूल, जो जिनमें छाट संध्या 30 से कब, ऐसे 14 प्रकिशाद उनके प्र प्राइमरी स्कूल से हैं जिनमें, और भी संध्या काँ रचोगा हम बच्चे, तो इस तरह से ये छोटे-छोटे स्कूलों में इंफ्रास्ट्रेक्शा के साथ-साथ अध्यापक, विशेवार अध्यापों की बनाती, विजिक टीचर, फिसिकल एपिशन टीचर, लिबरेट इस लाइडरी इस सबकार प्रहानी जर्ट से उपलबदादा स्वोशी करने की दृष्टी से एक नया गवर्नेंस मॉडल, एक नया सपोर्ट सिस्टम प्रिएट किया थे, वस्कूता है जहां आज-पास की एक परिफरी में लगबग 10-15 किलोमेटर की दूरी पर एक सेटियर सेक्रिडरी स्कूल, जो पब्लिक स्कूल हो और हाद जो सरकारी स्कूल हो, उसके प्रिसिपल्स की लेडर्शिप में आज-पास के प्राइमरी स्कूल्स, प्राइमरी स्कूल्स, अपर प्राइमरी और सेक्रिडरी स्कूल्स को एक साथ करके और एक प्रयास किया जाने की लग प्रभावी जन से संपर्ण हो सके अब जानते हैं हम सब्रुप जाते हैं कि सब्सक्राइब आपर प्राइमरी स्कूल तो इस तरह की विवस्ता को एक लीडर्शिप रोल सपोर्टिव सिस्टम के रूप में देट नोटल पॉइंट बनाया दूग गया है इसको पहुत सब्सक्राइब में अगर हम जपाइब करना चाहें तो इस पॉइसे विवस्ताइब स्कूल रोल्काल प्राइब छ्णाफड करें थे विवस्ताइब ग्रॉपेड दोग खीषण टो ग्रॉप्राइब ग्रवेर्यूप इपतीच्छणीों प्रवाइब करने के यह एक व्यवस्तार दी गेंगें. यह पहतर गवर्नेस पॉर्डलों, यह एक्सिस्टिंग सिस्टम जो है उसके जो ब्लॉक एडिकेशन ओफिसर, उसके जो इसके एडिकेशन ओफिसर और तूसरे जो प्रूप है, यह से साथ सब्सक्राइब. जो लिए्वाइब कर का थे ओडिकेशन ओफिसरे टूसरे और देगेशन ओवर्नेस इस परूपूप। आपकता के सकते मेर अपरोड स्ंसाइबर बिलाविप्य कोई इस तरह से ये एफ बहुत इफ एप्छिटिव एपश्टिवर इन वीट कोई यहां ही है निटिन आफस्टेस्ट, वहार मोजने सब्सक्राइट अई प्रफ के उन सब्सक्राइट अईए खोग्वाट उन सब्सक्तिक पुमाना इथ कि शेख मुझने मुझने जिडिक इटर मुझने ऐड उन negócio उनmbre शे स स्टेखि की इक चाहिडेर सेष्य मुझन खरूट के चितिक चुर्प फिर्प aura किप अप्ट गूब्हों। लेटर से टीचर का, उनको हर तरह की सार्दक सुईधाय, उपलब्द कराएं, तो इस तरह से रिए कमुनीटी अप टीचर्स तो वर्क तूगेदर, सबोर्ट इक अदर, जो अधिकम होगा, जो सीखने की वुर्टी होगी, वह अपस में टीचर एक दूसरे की इससे ट्रटा कर के सीख सकेगे, तो इसको अधिकम होगी, तो इसको हमारा इसस्टिंग सुपर्वाइजरी सिस्टम है, इसको कॉम्पिमेंट करेगा, सपोर्ट करेगा, और जो इसस्टिंग सुपर्वाइजर से लेवल, और सो अधिकम होगी, पूल कॉम्पेक्स लेवल, लेवल, तो इस तरह से यह बहुत ही, ऐसी रोस्ता है, जिसमें हमें बच्चों के रिजम पर चोड़ देना होगा, जहां पर हम हर बच्चे पर ध्यान दे सके, इंडिविड्यु आर दे सकेगे, और हम भजे ध्यान दे सके, जह किस बच्चे पर कॉन सी अंदर भी शामता हैं, जिर्को हम आगे प्रस्टूत कर सकते हैं, अधिञटिफाइटिवाइग गएपनेटी पोतेंटिल अधिशल तो इस तरह से एक बहुत प्रभावी बॉडियल है अगर बहुत से छेप में हम कहना चाहें तो हम एक अच्छा स्कूल खाने रहान करेंगे अच्छा स्कूल बनाएंगे अच्छा स्कूल बनाएंगे बच्छे का बिढाले में घर्य रहता है तो इसकी जो fo Beach अटनार। बढ़ बाऑश है वी कूई अगर दो हैं अच्छा करने तथे रजिए हैं की मिढऄ का बढ़ाने हो इसoup हाए पोग आगर तो यह थान में रखना होका खाल कि हर बच्चे में एक विश्च कुछा है एक उनीकने साहिए और उनको पहचानने के लिए यह गार्णे स्वाइट रहुआ झाड़ा हुआ इस पर काम नहीं हो पाया तो अब हम ऐसा स्कूल का निर्मार करेंगे जिसमें रिस्पेक्टिंग स्टूटेंट ऐसा इन इंडिविजुए और ये थ्यान में रखना होगा और ये इस मॉडल से जरूर होगा अंडरिस्टेंडिंग स्ट्वेक्टि बच्चे को समझना और समझने के लिए जो सारे ये जो स्कूल कॉंप्लेस का प्रधाना चाहिए होगा वह गवर्नेस लीगर्शिप में प्रवाइड खरेगा वह उसकी जिम्मेदानी होगी वहां प्रजार्ट की रखिविटियों का मुर्यांकन करें और उसको आगे जिए अध्यापमोंगी उसका समर्भान करें तो इस तरह से एक बड़ी जिम्मेदारी है निकत लिए से आप इंडिवीजूल पहरें इसको जाते हैं अभिवावकों का वीद्ची पैठार और उनकी सहाथा लेना इस पर भी ये मदद करेग कि अध्यापम करें लिए जिए ऑपक्राइब तो इस तरह लेद्ची पोच्ति शीए अध्या है आगे तो प्राइब जाय पिए से एक बड़ी जिए नवीजिए करें आगे रवावकों का है से एक बड़ीज Dale इस प्राइब लेडयर निए मिए्यक अ कर लेड़ीश अगे इडियाल सुच आपकिज वणने शुल एब इसके लियु खिए इसके लिजस्तिन इसके लिजए चेटर जापरेश एक खादिध प्रकारिस्टी में जातु हुआ, लिए खिए गुटमेंश कमेंट्थे साथ हुआ विए अब प्यार्व गजस्वरस करदेश, फिच्टेश, व इस प्रभावे जंस लाओ नहीं सिस्टम अजदोर मैं कहना चाहूंगा कि ए लिज और गोजी साह और भाम इप दो ज रेप्तेट लिए इन को दोजोते लेगाट चानला है विलन कि लिडियक थétaisनि ऑ मद रिय्ज अप्रव्यस्त शेंड़लाetts दिर विलन जानल अबनांध इन्टे। तो इस तरह से यह जो चाह्त बहुत सारे रखार्यों में यह देखा रहा है कि एक यह कॉंट्रिक्ट अविटर्स होता है एक जो अधिकार है यह जगह दे दिये जाते हैं जिसके कारण कचिनाई उत्पर्ण होती है और उससे इंट्रेस्ट होता है इसको रिबूब करने के लिए अपने डाजियों में विजाद करने की रावचेटा है यह बहुत ही प्रभावी रिक्मेंडेशन है इस पॉलिशी की ह अधियार में रखना होगा कि हम अच्छे चरित्र जर्वार के विकास करना है जिसको कहते हैं सरवांति विकास स्वामाचिक, सास्कृतिक, अर्ध्यात्मिक, चारित्रिक और सवाइगा आत्माचिक, विकास करना होगा कि मोश्का डिवलप्मेंड आर्फोकसिंग अर्फोकसिंग अर्फोशनल डिवलप्मेंड बच्चे बहुत कुरूदी देखे जाते हैं कभी-कभी विक्सित होते हैं तो बाद में बड़े सलहारत मत्ति उत्परन हो जाती है, स जर्णा, इर्शा, जैसे इनका इसे विकानों का संतुलित विकास करने की अबचनता है, इसको अमारी गुंदरों को परिशेश करके स्कूल कम्प्लेक्स के सुख, लिडर्शिप रोल में विशेश्प के रियासिक होगा, जिससे ऐसे इत्लांटिक चरिश्वेटिके कि वेक अच्छे इंसान का इर्मान, अच्छे विपियों का इर्मान, अच्छे नागरिपों का इर्मान, जो अपने रेर्श страшी रहागाके साथ साथ उत्तरडायिक और अपने कत्दतों Kellam 2009 3 कि अब जब बहुत बहुत आभार सर्ट काफी इस विशेग को लेकर अभी जितने भी सवाल जिसे सुधाकर जी ने भी बोला कि जो भी सवाल आपके मन में हो आप जरूर हमें भेज़े ताकि हम और जान सके तो पैड़ी सर ने जो दो-तिन प्रमुक चीजों की तरफ इशारा किया कि रिसोर्स का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ये एक बहुत बड़ा चीज है जो हमारे कि अगल बगल की स्कूल भी अपने डिसोर्स का शेरी नहीं हो पाता मैंने तो अपने स्कूलों के साथ काम करते हैं कि कई बार एक ही अगल बगल के दो स्कूलों के बीच में उतना जादा रिलेशनशिप अच्छा नहीं होता एक ही कैंपस में तीन स्कूल है और तीनों के अ अब एक ऐसा है कि जहां पे हाईर सेकंडरी स्कूल जो है अपने प्राइमरी और अपर प्राइमरी के स्कूलों की एक ओर्नर्शिक ले रहे हैं, वहां की हेड सारी चीजों रिवस्थाएं देख रहे हैं, इस तरह की चीजे इस विशह में आया हैं, और इसकूल कॉम्टेक्स क विशा पर बुलाएं, आपने जो इस स्कूल कॉम्टेक्स के मॉडल में एक बाते कही गई है कि हम इसमें केवल सरकारी लोगों का ही इंटेग्रेशन नहीं होगा, बलकि समाज का भी इंटेग्रेशन होगा, समाज चाहे वो सोशल वरकर्स हो, समाज के बाकी के हिससे, उनको भी कही न कहीं इस स्कूल कॉम्टेक्स के चीजों में आड करने की कोशिश की गई है, उनको भी इंवाल करने की कोशिश की गई है, तो किवल सरकारी रिसोर्सेस नहीं इस्तमाल होंगे, सब लोग मिल के नहीं कान कर भी हैं, बलकि समाज भी इसका एक हिससा बनेगा, जी स्कूल कॉम्टेक्स के विशेक को एक सिक्षक के नाते हैं, आज सिक्षक की बीच में लगातार काम करने के नाते हैं, आप किस तरीके से देखते हैं, और हमारे साथ जो जुड़े लोग हैं, उनको उनका बाइब निश्यक जी, बहुत आवार आपका, विद्या बारती जी स्कूल कॉम्प्लेक्स एक सिक्षक के रूप में कैसे देखता हूं मैं, तो मुझे याद आया भी, सुनते सुनते ही, आज एक विशे सिक्षक का जड़ इस्परती दीवस्त भी है, आज ये श्वंद रावजी केलकर, आज साथ दिसंबर के दिन ही उनकी पूने के थी भ प्रकार से पूर्णांग को प्राप्त करेगी तो इश्वंद राजी की बात इस स्कूल कॉम्प्लेक्स के उसर पर मुझे एक दम याद रही, एक कहानी भी हम समने सुनिए, बच्छपन में बहुत चोटे संक्षे में उसको पेश्टना चाओंगा, एक को व्यक्ति अंदा विकलांग था, किसी गाहों में आग लगई उन दोनों को निकलना था, तो जो अंदा था मगर प्यार मजबूत है, तो लगना वक्ति इसके उपर बैठ गया, और एक दूसरे को मारशन करते हूँ आगे बढ़ चले, तो जैसा त्रिफटी जीते प्रारम में कहा था, हमारे देश में लगब 28% प्रात्मिक स्कूल ऐसी है, जहां पर नमांगकन 30 से कम है, और लगब 14% स्कूल ऐसी भी है, जहां पर नमांगकन 25-30 तकाई है, आठी तक स्कूल है, और हर गखशा के अंदर पाच बच्चे भी नहीं है, ऐसा यह एक बच्च यह बिए हैं, तो जो सकूल तो स्कूल कॉम्पेक्स ऐसी सब प्रकार की समश्याओं का समाधन करने के लिए उनने से सट्रेश में विचार किया गया होगा और ठीक प्रकार सागे बड़े संस्तादनों का उपयोग हो और साथ-साथ जो मुखी विशे है शिक्षक की प्रतिवा उसका भी उपयोग हो तो दरातल के उपर इसका विचार करते हैं तो हमारे दाजिस्ताम में पिछली सरकार ने एक प्रियोग किया था पिईव व्यवस्टा कैदार पर हर ग्रात dh को मिल जिया गया राइसано चल रहा है कि अब अब हमारे चल रहा है वह एक व्यवस्था है एक ग्राम में पें बड़े कर फिउन से ऊह Gotta पर है उसे हमको लाव यह होता है मानलों एकाथ किसी स्कूल में गणित के कोई शिक्षक है और मेडिकल पर चले गए यह विग्यान के एक शिक्षक के के पोस्ट खाली है तो उसी पीओ लेवल से हम बुला लेते हैं यह हमकों के चले जाते हैं आपस पर एडेस्ट्मेंट तो और पीओ जो तो अधिकार ही हो अपने लेवल पर यह सिक्षकों का समाइज आख़र रहे हैं। पर नहीं सिख्षाजल आश्यारस पर विगयों की बात हैं यह मेंतमर वाता मेंट्भ बाते हैं। विद्यार्ची के शर्वांगे ने विकास की बात करती है जो स्वामी विवेकानन जी ने गांडी जी ने कहा कि सिक्षा से हमारा आज माला की मन, बुद्धी, शरीर, आत्मा का विकास करना है उसके लिए जितने संसादन चाहिए होंगे वो सारे संसादन हर स्कुल तक पहुँच पाए संभव नहीं है हर स्कुल में 25-30,000 पुस्तकों की लाइब्रेरी हों संभव नहीं है किंतो हर पीए ओ लेवल पर ग्राम पच्छा लेवल पर या स्कुल कॉंप्लेक्स लेवल पर या संभव है इसी दोरान चर्चा करते मुझे अच्छा उड़ान और याद आया गुजरात के अंदर एहमदावाद में एक स्कुल है प्राइविट स्कुल है गुरुकुल है आचारे हैं चिंद्राचारे स्कुल तो स्कुल कॉंप्लेक्स बनाते हैं तो स्कुल कॉंप्लेक्स बनते हैं यह सारी प्रतीवा है यह आपस में मिल जाएगी सभी को एक उस पालाब मिलेगाउ अध्यन की दिर्टी से में क्रियां की घर जिगंकृ 2 एक जोड़ लिया तो विश्य चावस्चिक्षण में भी और खेलकुज में भी प्रयोक्षालाओं में भी और पुस्तकाले में भी हर प्रकार से यह जो कि स्कुल कॉंप्लेक्स से रहता है यह बड़ी अच्छी सिद्ध हो सकती है बात वही यह जो मेड़के जिसने सविधान के बारे पर गहां सविधान की सफलता इस बात पर मिरबर क करेगी इसको करने वाले लोग कैसे हैं द्रातल इस तर पर इसका स्कुल कॉंप्लक्स संस्टेट का ठीक प्रकार से क्रियान वन होता है तो बड़ा जबर्दस निगलेगा और जैसे आपने कहा कि सोशिल इंटिगरेशन भी होगा केवल संस्टाद में का इंटिगरेशन नही अब बड़ेगी अब वास्ता में चलने वाले चाहरे स्कूल आपस में परतिद्वन्दी होते हैं उनका नमंगर अधिक क्यों है हमारा नमंगर कंप यह होता है किसी एक स्कूल में अच्छा टीचर है तो तोड़ने की कोशिशिश होती है अच्छी सेले देंगे अपने आले तो यह जो ध्वन्द है आपसका एक नेगेटिव कॉंपेटिशन अच्छा दिकत नहीं है प्रतिसपर्दा स्वस्त्र प्रतिसपर्दा होने चाहिए तो वह इससे कम हो जाएगी आपस में जब आप कॉंप्लेक्स हो जाएंगे एक स्कूल प्रेंचाट लेवल पर एक लेव बच्छों को भी काम करने का आपस में दूसरे मिलने का अवस्व मिलेगा नहीं ने स्कूलों के विद्यार्ति जब भी जाएंगे माने अपर उसकाले के बाने या प्रेंगशा प्रेंग्स सेमिलेगा नए सिख्षक किया सोचते हैं कैसे पढ़ाते हैं नए विद्यार्थी उनकी रूची के विश्य क्या है तो व्यक्तित्व के विकास की दिश्टी से भी ये स्कूल कॉंप्लेक्स बहुत अच्छा सिद्ध हो सकता है इसमें एक बहुत आलां कि दरातल इसके पर जब समझा आ सकती है वो सकता है बाद में लगे कि ये बहुत ठीक नहीं है अभी जो लग रहा है मोटे मोटे तौर पर ये स्कूल कॉंप्लेक्स ठीक प्रकार सिला गया तो शिक्षा के शित्र में एक अभिनोव प्रयासिद होगा और बहुत बड़ी उपलब दियां जिसको कर सकते हैं स्कूल कॉंप्लेक्स के लिए निमेक्षद लिया गया है पर उसमें जदा सफल इसलिए नियुक्षा क्योंकि उन्होंने एक प्रकार से अपना काम केवल डाटा कलेक्शन ना मंग कितना है वह सारा आंकड़ों में उलज गए आंकड़ों में उलजने की बजाए यदि वास्तों में ध्रातल पर काम करेंगे तो शाइसकार लाब मिल सकता है विद्या बार्तिन इन्ड ऑर्तिन की संकूल व्योस्ता है अब है जाते हुकर में संकूल भनें हुए पाउज साथ–श्कूल के उपढ़ों संकूल होता हैं, उस्बाद की विए संकूल प्रुमुकी होता है उनमें बहुत सारी प्रत्योगिता संकुल उस्तर पर होती है इसकुल कॉंप्लेक्स की व्यवस्ता है यह सिक्षा के शेत्र में सिक्षा के सरवान विकास की देश्टी से बहुत लाब दैक सिद्ध होगी ऐसा मुझे लगता है और कुछ बाचित है तो पर चर्चाग दर आगे बड़ा सत्ते हैं से बिलकुल बढ़ाएंगा और मुझे लगता है कि जो आप अप्रिहेंशन है मैं चाहता हूं कि आधिनियों त्रिपार्टी सर हमेर साथ जुड़े हैं और हम उनी से कुछ चीज़े जानने की कोशिश जो डेटा बोलता है अभी फिलाल जो आकरे हैं वो आकरे बताते हैं कि भारत में जो 2017-2018 का जो डेटा है उसके मुताबिक देश में अभी 14.85 पंदरा लाग प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल है लेकिन जो उच्चे मादिमिक विद्याल है उसकी संख्या सवा लाग क क्रिटिक्स भी मानते इस चीजको बोल रह泠 है कि हमारे स्कूल में हाइज स्कूल के संख्या बहुत कम है और स्कूल कॉम्पलिक्स का जो आईडिया है वो बहुत ही नोबल आईडिया है खास करके कि शहरों में तो बहुत अच्छे से इंप्लिमेंट हो जागा ग्रामी इलाकों में, ट्राइवल इलाकों में, दुरस्त इलाकों में, इसकी काफी मुश्किले आज आएगी. सर इस पे काफी चर्चा हुई होगी और आप तो स्कूल एडुकेशन से जुड़े हैं, तो मिश्कित वसे इस इस पे बहुत विस्तार से सोचा समझा हो गया होगा है. इस चीज को आप कैसे देखते हैं कि जो संख्या कम है, वो भले ही आज पर उसकी स्कूलों के साथ होंगे, लेकिन कई ऐसे इस इलाके हैं जहां पर बहुत दूर दूर तक कोई स्कूल नहीं है, फिर वहां पर कैसे इंप्लिमेंट हो रहा होगा? राश्ट्री ये माद्दिमिक शिच्छा अभ्यान जो संभाग्र शिच्छा अब्यान है, उसमें ये राज़र है कि सेवन तु टू टू किलो मेटर की राजिए सेटरी सोट रहा है, इसकी कोश्चे हो गें इसमें इडर खाफी विस्ताल की एक्सेस पधाया थे हैं, उसमें ये सल्दापना ये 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 की केवल भी ये जाया है पर दूर पिर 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 दूर्ट्ट्स लेगा था, इस्च वब नहों है। झालती।सिंट औरुटिछ स्फोलप्स, झालती।सिंट था प्राइब में।टिछ प्रणूप्सित।सिंट प्राइब टीजरे को सकते हृत्छबी।सिंट।क को तियुछुट इसकते हम एच टूर्म चनदूपी कंद बिलैद।स्टप्सितिएप।सिंट इन्हों भी टिजिए है कि निव एक तेजिए हैज बिज़ औरू भी एकुट उप्लीख जुट इन्हों औरर्फिस्टूेश्टीट इन्हों पॉच्ट चूट झीजब पाइज उपाइज़ छिज पुट धन्हों अंगे रिख लिव। जीज़ को पुट स्विट जुट इस इस प्रज़ इस सब्सक्राइब करें से दिख सब्सक्राइब बागर जो इस सब्सक्राइब दिख इस थे में। बच्चों का निर्वार हो पुछे कैसे हम जिख्यासा को उसल विसित करें, ज्यादा से ज्यादा बच्चे सीख सके हुटे सीखने के प्रशुक्ता हो, अध्यापकों में उस्टे जिख्यासा साहँ करने की अभिरूची उपर न करें। अगर आप चर्चा करने तो मैं इस समय के लाव जाने के जरूब यह कहना चाहूँगा, इस अध्यादियों को अध्यादे सही करने के महत्यों को सिखाया जायागा, थू दिस मॉड़िल, क्या ठीक है, क्या नहीं ठीक है, उच्छी तोरों उच्छी आपके मुत्पर्ण करने क समय होता है, यह जो जो अध्यों को अच्छी बाते, अच्छी गुनियाद, अच्छी प्रेट्रिस जालने की अवशित्ता होती है, and that role will be done by the school complexes, तो कैसे दिसा से दूर रहना, कैसे अपने उत्ता टाहितों को समझना, कैसे पारस्परिक साहियों की धावना उत्पन करना, कै कैसे राज़ी बहा होना का उन्वेस करना, यह बहुत अवर्शेक ठीजे होती है, और यह सब स्कूल कॉंपलेश के मुझमार, यह से संबब है, जैसा मैंने आप से यह कहा, कि आपको गवर्नेस मोडल बना पड़ेगा, जो इंजिस्टिंग गवर्नेस मोडल है, इंस्पेक् सुерм. का ओव लोग है कि ऊंक शोष्ट डिंखन और चौंपलेशियर जेन टते विवर्नेस मोडल ट् departments क के इंज बना यह significant沒事, एंस्थ्सक्तिंग के मुझमांब राज़ जे why it is hot, तो इसे चीज़ें ऐसी हैं जिर्फर हमें आपको बहुत बखुची से जहाँ करेंगा यह मॉडल इसको गारा मकरें करें चाहिया जाहों कि अमारा इसमार्स है कि आपकी अवाज थोड़ा सा रुख रुख के आ रही है तो प्लीज थोड़ा सा माइक को आप अपने पास रख लिए अच्छा अच्छा होगा ऐसी उमीद है और इसको प्रभाविट थे लागू करने की चेष्टा करती चाहिए थेंक्यू सो मजच सर और इसे जड़ा एक और सवाल है लेकिन उस सवाल पर बाद में आऊंगा कि कैसे अच्छा जो है एक राज्य का विशेश साधिकार एक तरफ जादा तर स्कूल जो है राज्य सरकार के अधीन है और हर राज्य में यह जो स्कूल कॉंप्लेक्स का जो अभी एक इस्टिंग मॉडल एक डिफरेंट तरीके से जैसे यूपी में अगर कहें तो क्लस्टर सिस्ट अगर आप बद्रप्रदेश में देखेंगे तो वहाँ पर हायर से केंडरी स्कूल के जो प्रिंसिपल होते हैं वही कलस्टर के सारे सरवा सरवा होती है तो यह डिफरेंट इफरेंट स्रक्चर वो कैसे इंपाक्ट करता है उस पर तोड़ा आपका माईदर्शन चाहेंगे लेकि इससे पहले मैं संदीब जी से जानना चाहता हूँ कि स्कूल कॉंप्लेक्स के इस आइडिया में आंगनवारी केंद्रों को इंक्लूड किया गया है। उसमें ये भी बाते की गई है और जैसे खास करके आप देख रहे हैं कि अर्ली चाल्डूड एडूकेशन पर काफी फोकस किया है इस निव एडूकेशन पॉलिशन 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 और देश में लगवग 14 अलाग के आसपास पास पे आंगनवारी केंद्र चल रहे केंद्र को स्कूल के परिसर में ही लाने की कोशिश की इस तरह की रिकोमेंडेशन भी आये हैं। स्कूल कंप्लेसक करना मुचिंट में धाइर हैë हैं अब कैसे देख्ते हैं, कि आंगनवारी, प्रामेरी स्कूल, अपर अपर प्रामेरी स्कूल इसका इंटीग्रेशन आर, स्कूल कंप्लेक्स का जो डिसोर्स का मेक्साम में कि स्थाela ने की। कि अभिश्य की सामने था धरातल पर अभी जो इस्तति हैं अगरी केंडरों की वे केवल पोशार खिलाने के केंडर गूर्प में बने हुए हैं अच्छे आते हैं जो भी खाना बनता खालते हैं बहुत कम जगे यह कुछ पड़ा ही होती है कुछ खेलना कुदा होता है या बच अब तक यह जो आयू थी उसके क्रेटिविटी की यह आयू सिक्षा के दाएरे से बाहर थी वह ऐसे निकल रही थी तो अब स्कूल कोंप्लेक्स के कारण से या स्कूल के दाएरे वाने से आंगरी केंडरों वहां शिक्षा जिसको कहते हैं वह भी कुछ फ्रारम हो पाएगी और वर्तबाद जो पाठे पुस्तुबाद शुरूप है और पहली कख्षा से ऐसा बना हुआ है कि बच्चा लगाता हो कितारें पढ़ना ही सिख रहे हैं पहली कख्षा में आजकल वर्णमाला या अल्फवेट नहीं आते हैं पाठ आते हैं आंगरी केंडरी सिक्षा केंड करेंगी वहां कि सिक्षा की चर्चा करेंगा वहां बच्चों का कुछ नब कुछ घ्यान अत्मक समयगात्मक यह सब बाते हो वाला केंडर तो इसलिए मुझे लगता है कि स्कूल कॉंप्लेक्स के कानन से आंगरी केंडरों और मजबूत होंगे अगरी की प्रणमा थी के सरक सब्सक्राइब करने के कारण से सरकाइब स्कूल वह भी जो पहली वच्छा आएगा वह बहुत कुछ पढ़कर आएगा कुछ तीक कर आएगा जानने समयगा समयने वाला बच्चा होगा तो स्कूल कॉंप्लेक्स के आइडिया से हमें इस चीज के लिए बी काफी और मैं तो बोलता हूं थोड़ा एक स्टेप और आगे जाके बोलू कि पोशाहार के साथ साथ में बच्चों को इंगेज कैसे किया जाए इंगेजमेंट तो नुट्रिशन आइटम जो देते हैं लोग अपने घर के लिए बच्चों को देते हैं और बनुरंजन इसके आगे ब बाते हुई है तो बाजी से अप एक एडिमस्टेटर के नाते काफी बहुत ही क्लोजली स्कूल एडिकेशन आपने डेखा और माइंडसेट को भी बहुत अच्छे से आप जानते हैं रिसोर्स का कहते हैं कि मैक्सिमा उटिलाइशन करना उसमें टीचर का भी बात आता है कि प्राइमरी अपर प्राइमरी और आय सेकंडरी स्कूलों का जो एक औरियेंटेशन है जो उनका पड़गोजी है उस सब अलग-अलग डिफरेंट है और अभी आप यूपी में इस रास्तिय सिक्षानीति को लागू करने वाली कमीटी के सदस्य भी है सर आप उसमें एक एक सवाल यह भी आ रहा है कि जो सिक्षक प्राइमरी का सिक्ष्ण वो कैसे हाई सेकंडरी में पढ़ाने जागा और इसके बारे में कुछ सचा है सरण कैसे यह सोस का इंट इसे वाक्या होगा फार्मुला क्या ऐसा हो一次 कि जापे सिख्षक कम है वहां पर लोग जो हमारा एक स्कूल ने मॉडल में वहां पर सिख्षक जाकर पढ़ाएंगी क्या होगा सर इसको कैसे देख रहे हैं इसका implementation खासकर कि शिक्शिकों के परिपेख्ष ते अब शेख जी बहुत अच्छे सवाल ने आपकी और आपके आपके सिक्षा कांकरेंट लिस्ट पे है बिल्कुल बिल्कुल तो जब कांकरेंट लिस्ट में है तो गर्वर्मेंट अफ इंडिया को के लिए ये आवश्चेक है कि वो इसकी मॉनिटरी करेंगे आप जानते हैं मुझे कहना नहीं चाहिए नोकर साही परिवर्टल नहीं होती है कि यह काम हम आप लीडर्शिप का है जो कितना लाव प्रभावकारी हो रहा है जहां तक यह आपनी बात है कि सेकेंडरी स्कूल पीचर कैसे चुह है जो रिसोर्स सब्वोर्ट है ठीसोर्सासर संपने बीप्रवाजब एक ब्रॉंड एडरू दिए उप्रश्वर्स लिए प्रवदाई गोहां सेखिए इसिस्टिंग डाइक सिस्टम चाहिं डाइक यह इसिस्टिंग राइक सट्ब्स पेड़ूंगाई हैं इस्टिं भाल कोई सबीधोड इसमाने अर्ड बोगह यह संहे पर उपिज मैधाग और ही होगी को जो तैंस हूँ अधी हम निम धिसको है कि मैक्सिटुट्टी इसमूस का उचिलाजिशन गो जने इंको है कि मैधने, सुदिया थैंसे थिंस को है तो पर दो कोई स्तरे का अलगाव में यह यहां ही जा सकते हैं, आप अब अब उसकर प्रदेश या अन्याराज्यों की बात कर रहे थे कि यहां जो बद्सक्राइब है, हमने अभी पिछे की दिवाई सवाल करें, कि क्या बात है कि हमने सब कुछ दिया है, हमने टीचर्स दिये हमने सफाइब है, हमने सफाइब है, हम पैसे भी देते हैं, हमने अलेक्रिसिटी भी आशर कुछ दिया, पढ़ाई नहीं हो रही है, क्या आप लेंडिंग अचीमेंट नहीं कर रहा है, तो कारणों का धेन करना हो जब दिये, क्या हम पढ़ाई कर दिचर-ठाट अचीमेंट पर कम समय दे रहे हैं, हम सुचना सक्लाइब पर जादा जोड़ दे रहे हैं, यह बाते सुचनी हो इतना सुचना है सब्सक्निग करके, करके ध्यावद घ्रभग उसी में अपके इन्टी हमझ लेता है, और यह सुचना है, हमने सुचना देते, और यह सुचना तो इसको कम करना पड़ेगा इस प्रभाद को अच्छा वहां जो सुपर्वाइजरी सिस्क्म है वो सारा इंगेज कर लेता है तो इन चीजों में बहुत बदलाव करना पड़ेगा पॉलिशी को इंप्लेमेंटेशन केवल अपने हमारी सुधाउं से नहीं होने वाला इसको इ यह ज्यान देना पड़ेगा कि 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 मैसमा यूटिलाइजिशन और और इसकेशन सोर्से कैसे करेंगे उसरे संस्ताओं पिस्टिलाइजिशन पहना होगा हमको यह ज्यान देना आवश्चेट है कि बदलाव किस घची से हो रहा है हम हम तो भी जिस्ता से करें अमा शी सिपन से कम बदलाव करेंगा उसी में से थोड़ा बहुत बहुत बदलाव करना पडेगा रहां सिट्का महीं थी रहां थी का नलों की सम्भाभ है इसमें बदलाव अने पड़ेगी और धिक हुआ पड़ेगा आप कि इसके लकार को जीस अभी चप्चा में लोगों को संदेखाबा की प्रहलेमेंट प्रहलेमेंट तो हमको यह लेखना बहुत आवर्शेफ हो गया है थी हमको ध्यान देना पड़ेगा हमारा जो इग्जिस्टिंग इसमें उत्तर प्रदेश का जो निरीठर पद्देती है इसको सुपर्विजर सिस्ट्रा है यह अनुत्पादक है जो रुकावत डालती है उसको अनुत्स करने ऐसे रुकावत पना करती है उन रुकावतों को रुष रणा पड़ेगा तो यह बड़े बद्लाओं की तरफ हमें आने चाहना पड़ेगा यह अगर अगर इसके बास विचार के चिंदर किया गया है पहुत दो करके कारें और सबसे बड़ी पार है एक अच्छा वदुष्य कैसे बने जो वारी जो आश्रती से भूल इसटार है अनाश्रत बभाव कैसे अचिए अचिए इत्वी जादा गुप्षाइब्स आगे बढ़ने के साथ साथ हमको ज्यान में रखना होगा कि हमें इसने हमें प्राजीन साथ्षुत समने कि उसको कैसे आगे बढ़ाएं। हम लोगों की सहायपा करें, दूसरों की वज़त करें, तर्मादू के सेवां से दूर रहें, रुड़ी आदतों से दूर रहें। इस चीज़े आनी पढ़ेंगी नहीं पिजिए रहें। तर्मादू करेंगे आगी इतार में से चर्चा करेंगे, तो अभी उसमें एक बोर्ड आप गवर्नर्स बनाने की बात केंगे। अऑ नटी मैं मेंiones की चुप्चा में घुचा में आतार लोंगो vibe, कॉझा बोर्ड आंप गवर्नर्स, का से रिडर्स्टिप में एडरी भाड़ने की थारत के ली पेल्क हाओ क wise इसको परिवड़तर के रूप में आवसर के रूप में इसको आपने रूप में आपने रखा और मैं चाहता हूं कि जो लोग हमारे चुकि यह सच्वे कॉंपलेक्स विशा है स्कूल कॉंपलेक्स जो है बहुत आसान महीं और बहुत आसानी सब्सक्राइब आने वाला विशा है और जब आप इसको पढ़ेंगे खासकर के जो ड्राफ्ट में जो बाते लिखी काफी इलोबरेशन इलोबरेट किया गया है जो हमारा फाइनल वर्ज मैं चाहूंगा कि मैं इसलिए सवाल पुछ रहूं क्योंकि मैं बाकियों से भी आग्रा कर रहा हूं कि अगर आपके मन में कोई सवाल है स्कूल कॉंपलेक्स को लेकर दो हमारे साथ वक्ता मौझूद है और दोनों लोग इस चीज़ के साथ काफी इंटेग्रेटेड है तो इसलिए क्यू वरल के 12 उसकीट को भी कंपलेक्स नहीं एक स trophic सोशल भी एक सोसाइटी को भी इंटीग्रेट करने की बाते की गई है स्कूलों का इंटिग्रेशन ही नहीं है, society का भी integration है और दूसरी तरफ हम यह देखते हैं जो existing model है उसमें society का बहुत कम participation है भारत में मानेता है कि सिक्षा समाज का विशे होना चाहिए और इसलिए समाज को एक प्रासंगीक बनाने की कोशिश की केवल bureaucratic system से चीज़े नहीं चलेगी केवल सिक्षक नहीं स्कूल को चलाएंगे समाज भी रहेगा शामिल आप इस चीज़ को बदलाओ को किस तरीके से देखते हैं और क्या लगता है बताओ सिक्षक की क्या करने की ज़रूत क्या जागो तो सवेरा ऐसा कहा जाता है तो शायद अंग्रेजों के आने से पहले देश में शिक्षा विभाग जैसे कोई चीज नहीं थी सिक्षा समाज आदारित ही रही है और सामादर उससे देखे हैं तो जो गुरुकुल पदती है उसके बाद की पदती है वह सिक्षा नेज सिक्षा सब्सक्रा नेटी के माद्यम से सिक्षा समाज दाओ वरा है और समाज सिक्षा का उपकल रूरा प्रकुल डाल दी गई तो बहुत गिरावटे भी आई है सिक्षा विभाग जैसी ओफिशल कंसर्ट होने से पहले देश में सिक्षा के जो आकड़े रहे आदा इन्हें ध्रमपाजी जो लिखें आगड़े बारतिय शिक्षा का स्वार्णिंग वरक्ष तो 1830 के आसपास देश की साक्ष सा ее ऑफिर बढ़ी है और जैसे ही सिक्षा में समाज का इंवल्मेंट बढ़ेगा को सिक्षा भी लाब हुआ समाज को भी लाऊकर हैं GTR है होने ही सामाज में जितना बिलाव होना है वो सिप विढ़ालों के राक्ते से होकर ही गुजरे गा अब तक मुप सारे प्रत्ता किया सब्सक्राइब करना है तो इतने प्रकार के अध्यापक हर स्पूल में जरूर नहीं है किन्तों हर बच्चे के लिए अभी सेंट्रल लेल पो आगया है सब्सक्राइब महिने में दस दिन मिना बेग के पढ़ना है करना है तो कोशल विकास करना है कोशल विकास कहां करेगा हो तो समाज में करने वाला है समाज में करता है तो उसको बुला कर सीखना है या उसके वहां जाकर सीखना है आई डिकास विकास बात शेक की गई Sum prayer से जुड़ाउय की बात की बात की बात कि पूसे robi aí सब्सक्राइब करेंगे तो सारे चीज अपता हो जाएगी और कई बार इबाप तलती भी है आदे नतुल के कहते हैं कि देश को बदलना है तो शिक्षा को बदलो इससे पहले जो अपने साल पुछा था आदे श्रीपाड़ी जी से वह साल मुझे बड़ा इंटरेस्टीन लग प्राइमरी में जो पढ़ा रहा है उसको जब काले के लिए कुछ पढ़ाना है उसको होता है कि हम एज असर जा रहे हैं हमारे की उज़ा चली थी बीच में शिक्षा तंबल अभ्यान उसका इतना हौवा था जो डरते से जो आएगा वो एज़तम अंगरे जमाने के मूर में यह का है हो का है हो एक साल दुकों से पहले तीन फाल और मांग लेगा आदमी अचा यह का है अचा हो का है आदमी डरता था एक मान में स्कूल में शिक्षा मंदी आयो इस राइसां के वो गलिचा करे थे हम बैठे चर्चा करे थे उससे मैंने सुजाओ दिया उनको जैसा अच्छें उनकोबार लाइए उनको राइए को चापय ग्लाइक करेंगि स्कूल में बछस दुड़ने कौन से भी स्ञख करेंगे उनको अभी ने कुस्ति का प्यर्वान कौनसे भी बच्छें से भूला कई फोर ग्रवह कर फोर कुश्ति के लो मंदर एक्सपर चड़ दाएगा मचली नहीं चड़ेगी तीजों की वही पुरिशा ले रहे हैं आप के त्यार के दिखाओं मचली त्यार लेगी हाथी नहीं त्यारेगा तो शिक्षा में बालक की जो बात चलती है हर बालक में कोई ने कोई विश्यस्ता है स्कूल कॉंप्लेक्स उन फारे विश्यस्ताओं को समाज की सामदे लाने का एक बड़ा माध्यम बन सकता है और अनेक जो विश्यस्ता हैं बालक की वह सब इस माध्यम से बाहर आएगी कि जो हमारे मॉनिट्रिंग और इवालिशन की जो बाते होती है कि जो एक ऑफिसर जो इसके लिए रिक्रूट किये जाते हैं जो अभी है एक्जिस्टिंग सिस्टम में वो उसमें से बहुत सारे लोग है जो इंस्पेक्टर की तरह बिहेव करते हैं बलकि और वहां पर एक्सपेक्टेशन है कि वो एडवाईजर की तरह करें और सर ये जो इसके बारे में संदीब जी बता रहे थे कि ये स्कूल कॉंप्लेक्स मॉडल एक तरह से गवर्नेंस सिस्टम को इंप्रूःव करने का एक बहुत अच़ा मेकनिजम है मैं इसको रिसोर्स के उटलाईएशन जाला एक गवर्नेंग सिस्टम को लोकल लेवल पे मजबूत करने का एक सिस्टम मानता हूंज एक और डिमांड उट रही थी वो कि इसक्षा में खास करके यह जो हम बोलते हैं मिडिल मैनेजर्स जिसको बोलते हैं जो हमारे स्कूल पे लीडर के अलावा चाहे वो क्लस्टर लेवल पे हो या हम इसको कॉंप्लेक्स बोल सके स्कूल कॉंप्लेक्स या ब्लॉक लेवल हो या इसके लेवल पे जो गवर्नेंस मॉडल में जो लोग इन्वाल हो रहे हैं वो उनका इनिस्टेटिव माइंडसेट अब प्लस अकेडमिक माइंडसेट होना बहुत जरूरी है और एक डिमांड भी उट रही थी कि रादेश में जैसे यूपीएसी में अलग-अलग लोगों का सेलेक्शन होता है एक स्टिक्षा के लिए भी एक अलग संवर्ग हो रास्टी अस्तर का अट वह रिश्पॉंस्टी अट में अट जिस्टिक लेवल के आफिसर को वही लोग हो और जो लेवल पे भी ब्लॉक लेवल पे भी हो जो कमसे कम एक स्टेशन के साहत में अकेडमिक समझ रखता हो के वल वह काग जी बाते न रखता हो सर इसके राउन में बहुत साथ हुई होगी आपका क्या था चर्चा हुई थी क्या नहीं माना गया यह भी एक सवाल आ रहा था लोगों का हाँ हाँ हलो जी जी सर चर्चा हुई थे रिक्वर्डेशन पर की लही थी लेकिन अब आज नहीं आ रही है इस्टिंगा आई-एस प्रमनेटी है वो नहीं चाहेगी कि ऐसा हो तो पिछली पॉलिशी में थी था आगे सिखा आई-एस बनेगा 1986 की पॉलिशी में है बट इस बार भी चर्चा हुई थी लेकिन यह नहीं चाहते है न और भी बहुत रहाशी रिक्मेंडेशन थी जो हट रही है कि जो ऊपर के लेवल पर एडुकेशन का आद्मी जो लेवल पर जो सेक्रेट्री हो वो जो टेक्नो क्रेट हो तो चीजे कहने से कुछ फाइदा नहीं थी जो मेंडेशन थी बाती है यह तरह का बहुत सिस्टम पूशिक सिस्टम नहीं थी इसको रिमूव कर रहाँ कि यह तरह को यह थी जो यह सारग्द की जो बहुत है ओस्क्दोशिक चैड़ दूभाँ नहीं थार नहीं थीजे़केशन थी इस तो प्रवईदीज थी थी जो प्रवादिण थी तरह्ट गोगते थीज़़केशनी थीजेड हो एस थीज़केशन थीज़क्शिक्त्वी ब आपर दिखाए पर्टेट, अब दिखाए अच्छाची जोशी जी ने, जो अर्गान में इस्थिकी है, वो कुछ नहीं आता है, यह कहा है, हाजरी जोचिरी, आता है, जो इस्था अधिदा का सभाद है, जो अगर दो तीन घंटे प्रहादेगा तो नख के बच्छों के साथ में और उपका उपका इस्थिकी होगा है, जो बहतर होगा, आधिरी जोचिरी के जोड़ेगे बजाया है, जो शिट्छा का अधर अच्छा चिक्टेव बनाए कि जो एक की तो अपने अपनी होनी वाली है, जो एक च्छाख में ओपादेग्र करना अधिरी ज कुझा मेना कि आरा कि सभाद परी टीच्छा है, जो प्र मुझा प्रकेश्ची शीख्षा देना उनको उदार चरिता उदार चरित्र ना्ना उनके जिम्टम को विकसीत करना है। में पुझाल बड़न अधी पुसर बने गा शेसे की इसके इसछल अधिकार दिया जाय को अधिकार everyone उनको अधिकार दिया जाय को स्वBERTAL दिया हं इस anopyright और ब्लाक अधिकार हर स्कूल कॉपलेश को एक अधिकाई मान कर उसके साथ कारे करेंगे। नहीं तो जगे जगे देखते होंगे उसके प्रदेश, मतिप्रदेश कि कितना authoritative consciousness है हमारे इन लोगों विमारी सिस्टम उसको नाइवीट करना और जब से बियार्सी सी हैं सबसे तो यह जैसे कह रहे हो आप middle bank का रोल करनी लगे हैं एक हमारे मंत्री मुला करते हैं उनको कहते हैं इनको खतल कर दो हुआ नहीं कतम क्योंकि वहां जो ओपर से जो सिस्टम आ गया है वही सब लागों होने वाला है तो इसमें ध्यान में रखना पड़ेगा और मेरा आप से विशेष अनुरूद है कि इसको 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 करनाने की दिशार में चर्टा करते रहें एक आखरी कोशन जो जानना चाहते हैं और यह बहुत जरूरी कोशन है कि सर रास्टिय सिक्षा निती केवल सरकारी स्कूलों के बात नहीं गड़ती पूरा एक स्कूली सिस्टम की बात करते हैं और देश में पैसर फिजदी स्कूल है सरकारी है बाकी के जो बच्चे हैं वो प्राइविट स्कूलों में जाते हैं तो सर यह इंटिग्रेशन का कैसे होगा और दूसरा की इसका आर्थिक मॉडल क्या होगा चुकि एक बहुत बुड़ी स्थिटी है सर खासके ग्रामीन इलाकों में उतरदेश में अभी इस आशन ने बहुत अच्छा निर्ने लिया कि एक लाग से जारा इसकूलों का काया कल्प हुआ है और भातिक संगरचना का विकास हो रहा है कई राज्यों ने ऐसे चोटे-चोटे मॉडल अपना है जैसे राजिस्थान में विवेकरन विद्याले खोले गए हर पंचायत में लेकिन आज भी काफी रिसोर्सेस की कमी है सर तो आर्थिक रचना क्या होगी और यह प्राइवेट और सरकारी का जो एक कॉलाबरेशन होना चाहिए वो कैसे देखते हैं सर यह एक विशह जो सिस्टम है उसको हम बंद नहीं कर सकते हैं जैसे हम जानते हैं कि हमारे समाज में सिख्षा समाज के हाथों में रहिए अगर अगर हालो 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 जी सर बोली है बोली है आवाज आ रही है सर तो समाज के हाथों में रहिए अगर हम आपको जैसे भी चंचाकन रहे थे एक विलियम एडन की रिपोर्ट है 1835, 1836 और 1838 बंदॉल और बिहार की शिक्टा का सिर्वेक्षन किया था हूं और बहुत अच्छी स्थ दिनों थी उस समय एक वो दुन दिछड़ रहा था प्राच्चे शिक्षा पाश्यात्य शिक्षा तो प्राच्चे शिक्षा के पक्ष में जो धारणा उत्पन्वी उसमें विलियम एडन सपोर्टर थी हमारे बंगाल बिहार के शिक्षा बहुत भी अच्छी विश्था है उस समय कैसे कैसे गाओं के लोग सारी सिक्षा की विलिश्फा करते थिग और सारा वार्म वाहर वाहर करते थिगए तो प्राईविट सिस्टम है यह तो जरूरी भी है क्योंकि हमको सरकारि सिस्टम को जैलिंज भी तो मिलना चाहिए चनौ्ती में प्रतिष्परदार होनी सब्सक्री अहान मिलते दसरे जार मिलते हैं हमारे टीचर को मिलते साठ हजार क्यों फर्द नहीं है, क्यों पर्फार्मेंस अप्रेजर नहीं हो रागा था? और जो धूर्स वीटर्ट हूआ क्वार्ड रिस्पॉंसिबल फार इंपुमेंटेशं आफ तीचिंग लर्निंग प्रोसेसें तेशुट बी हैंड अप्रेजरट यह क्या करते हैं? क्या करते हैं यह मिडियल में को सपर्फोर्ट के सब्सक्राइब क्यों नहीं होता तो उनको जिम्मेदार बनाना चाहिए और जो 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 जिसको इसपेक्टर कहते हैं जिसको सुपर्वाइजर कहते हैं विड़ी नहीं है सब्सक्राइब करल से दिनिए अधिकारि जया Hag allowedWW कि कम पाड़ाह कोदेरी कि क्यों उच्छा करें लें जब पयुस्जा अधिकारि आख मैं कि कम सब्सक्राइव लेखनेद जबसेकर पर मतडाइव लेवल, हमारे लिए किसी को ज्यादा तंखा देना इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि बच्चे का स्वरवांगीन विकास, सारीरिक, मानसिक, चारित्रिक, और जो मैं कहता हूं, सम्वेग आत्मग विकास, यानि जो मैं इस बात पर हमेशा बल देता हूं कि बच्चों में क्रोध, घ्रणा, इर्शा, प्रेम, इस सब का संतुलिद विकास होने बहुत जरूरी है, अगर क्लास्रूम में यह नहीं हुआ, तो हम समझे कि पेड़ी को अच्छा चरित निर्मान नहीं कर रहे हैं, अच्छ इमोशन सब्द बना है इसी से, कि जिससे की उत्तेजना न भढ़के, बच्चे के व्यवहार में उत्तेजना का की कमी हो, यह बात हमें ध्यान में रखनी होगी, मैं समझता हूं कि यह जो हमारा गवर्णेंस मॉडल है, स्कूल कांप्लिस का, यह अगर सही जिन से लागू जो निश्चित रूप से हमारे विद्यालेयों का विकास होगा, वहाँ पर जो पठन-पाठन की जिसको सिखनेतर और या पाठ्चसाहगामिक रियाएं कहते थे उनका भी विकास होगा, अर्थात खेलकूद, संगीत और दूसरे सारे जो इनेट फेकल्टी जो हमारे अंदर में आपता है, पहले के मनोवे ज्यानिकों का विष्वास था, चिंद अंतर कल्पनाने रिनाश्चित का हम विकास कर सकते हैं, उन फैकल्टी डेवलपमेंट हो सकेगा, तो ये इस योजना को भली प्रकार से हमें लागू करने के लिए तरपर होना है, और ये बहुत आवश है, राश्की शिक्षानियती का संदेश, हमको कारगर ढंग से लागू करना है, तो आप हमें बता सकते हैं, अन्य था, हम इस कारिकाम के समापती के बढ़ेंगे, और चुकि काफी एक कॉंप्लेक्स विसे पर बहुत ही, यू कहें कि हमारी समझ बढ़ाने में आप दोनों ने काफी महत्मुन रोल अदा किया, अब मैसे किसी के पास कोई सवाल है क्या, अगर है तो आप एक बार हैंडेज करके फिर बता सकते हैं, ओके, ठीक है, तो हम इस बात, अन्याग जी की जाज़े से थोड़ा इसको क्लोजर की तरफ ले जाते हैं, अलाग जी अगर आपके पास कोई प्रश्न हो तो हमें बता सकते हैं, परफेक्ट, स्कूल कॉंप्लेक्स के एक बहुत ही, एक महत्म विशह पर, चुकि स्कूल, पूरे स्कूल एडुकेशन में, मुझे जगता है विद्यालिय सिक्षा में स्कूल कॉंप्लेक्स का एक बहुत-बड़ा रोल होने वाला इस निव एडुकेशन पॉलिसी, जिसको रास्टिय सिक्षानिती के तौर पे हम जान रहे हैं अभी, और इसे एक बड़े बदलाओ की बुन्याद रखी जानी है, मैं आपको एक चीज पुर्व तयारी है, जो की है, इसमें तीन चार चीजें जो मैं बताना चाहता हूं कि समगर सिक्षा को लाना ताकि एक इंटिग्रेशन हो, प्राइमरी और अपर प्राइमरी, मिडिल, जो हायर सिकेंडरी, सब मिलकर काम कर इस खिक्षा व्यूभाग, समगर सिक्षा का एक हो, चाहे विद्याले को आर्थिक संसाधनों से लास करना हो, पहले पास यार, दस यार मिला करते हैं, अभी तो जिनके पास इतने बच्चे हैं, अभी कई सारी स्कूलों को तो लाक रुपे से भी जादा मिल रहे हैं, पहली बार भारत के इतिहास में खेल कूद के लिए स्क कार के तरफ से पैसे मिले, और नो डाउट, मिड़े मिल पे तो हमारी पूरी बजट का 20 प्रतिशत खर्च हो ही रहा है, इसके अलावा भी, चुकि अभी नितियाओं के जो कारिकम चल रहा है, एस्पिरेशन डिस्रिक प्रोग्राम 112 जिलों में, हर स्कूलों में, लेक्टिस समाज को भी इन्वाल्ब करने की कोशिशे हो रही है, इन सब का एक परिनाम स्कूल कॉम्प्लेक्स के इस आइडिया के साथ होने वाला है, बस यह है कि हम सब जिजज के अभी सिटी में है, समाज के प्रभोधन करने में, और स्कूल के सहयोगी के नाते, मैं कई बार बोलता ह इसमें उनको विकास करने में, उनके साथ मिलने का, और इसकी सरकार ने कही सारी स्कीम भी चलाया थे, कही कारिकरम भी चलाया थे, विद्याजली कारिकरम चलाया था, जिसमें समाज के प्रभुध लोगों से आग्रह किया गया था, कि आप विद्यालेक्स के साथ जुड़े मैं पुना आभार करना चाहता हूँ विद्राभार्टीबुच सेक्षन संस्थान का कि इस बातचीत को आउजित करने में आपने मुझे मुझे मौका दिया और सबसे जादा आभार आदनीय त्रिपारी सरका, आदनीय संदीब जोशी जी का कि आपने समय निकाला और हम सब का अधन किया और नो डाउट यह जो हमारे साथ जितने भी पाटिसिपेंट जुड़े थे देश के अलग-अलग भागों से आप सभी का बहुत-बहुत आभार कि उमीद है कि यह चर्चा आपको सार्थक लगी होगी और कुछ न कुछ ऐसे विशे भी ध्यान में आया हूंगे जिन्ते हम सबको साथ में कर सोचना करना है ओवर टू अन्राग जी अन्राग जी अन्राग जी भाई सब मुझे लगता है कि आज का जो हमारा सत्र रहा है वो वो पून तह से सक्सेस्फुल है क्योंकि जिस टॉपिक पर अभी तक बहुत जादा चर्चाएं इंटरनेट पर मैंने भी खंगा ली लेकिन स्कूल कॉंपलेक्स जैसे विशे पर भी बहुत जादा वेबनार नहीं है त इस स्पेशल टॉपिक की कही न कहीं एक जानकारी हमें आदन्य केम तरपाथी जी और संदीब जोशी जी मिल पाई मैं विद्याभारती की ओर से जुड़ेवे सभी लोगों का बहुत-बहुत हार्दिक धन्यवाद और अभिनन्दन करता हूं और साथ ही साथ अभिशेक रंजन जी को भी धन्यवाद करता हूं आपने समय निकाला इस प्रोग्राम को मॉडरेट करने के लिए और इसी के साथ मैं धन्यवाद करता हूं हमारे आज के स्पीकर आदन्य संदीब जोशी जी का अवं के एमतिरपाठी जी का तो इनी शब्दों के साथ हम शांती मंतर की ओर बढ़ेंगे सर्वे भवनत सुखिन सर्वे संतु निरामय सर्वे भट्रानि पस्चन तू माकस्चिद धुखभागभवे ओम शांती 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 धन्यवाद थैंक यू अच्छा जी निमाषकार सभी को सभी को निमस्टे एएंक यू सो मज इस कारिकम की वीडियो फेस्बूक पे उपलब दे आप चाहे तो उसे शेर भी कर सकते हैं बिलकुल अभिशेक जी थांक यू थांक यू ऐसा नोश्कार झाली झाल यू झाले के उसे हैं